जय हिंद, हमारे YouTube channel GYAN KA SAGAR में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो की सहायता से आप पूर्णांकों को आरोही या अवरोही क्रम में लिखना सीखेंगे। यहाँ पे पूर्णांक दिए गए हैं, इनको आरोही यानी बढ़ते हुए क्रम में या अवरोही, इसका मतलब घटते हुए क्रम में। आरोही का मतलब बढ़ता हुआ क्रम, अवरोही का मतलब घटता हुआ क्रम। तो उसमें आपको लिखना है। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ये जो पूर्णांक दिए गए हैं इनमें कौन किससे बड़ा है और कौन किससे छोटा है। तो आइए हम इसे संख्या रेखा द्वारा समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिए संख्या रेखा पे पूर्णांकों को प्रदर्शित किया गया है। यहाँ बीचों बीच में ये शून्य है और इधर धनात्मक पूर्णांक है। आवश्यकता पड़ने पर हम इसे और बढ़ा लेंगे। और यहाँ देखिए जीरो के इधर ये सभी ऋणात्मक पूर्णांक हैं। जरूरत पड़ेगी तो हम इसको इधर और बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ ध्यान से देखिए कि जिस तरह से हम दाईं तरफ जाएंगे, इधर चलेंगे तो संख्याओं का मान बढ़ता जाएगा। माइनस छः से बड़ी माइनस पाँच है, माइनस पाँच से बड़ी माइनस चार है, माइनस चार से बड़ी माइनस तीन है, माइनस तीन से बड़ी माइनस दो है, माइनस दो से बड़ी माइनस एक है और माइनस एक से बड़ी जीरो है। यानी जीरो ऋणात्मक जो पूर्णांक होते हैं उनसे बड़ी होती है। अब यहाँ देखिए जीरो से बड़ा एक, ये प्लस एक है, ये प्लस दो उससे बड़ा, उससे बड़ा प्लस तीन, ऐसे करके चलेगा। और इधर हम अगर आएंगे बाईं तरफ तो संख्याओं का मान घटता जाता है। अब जैसे इससे छोटा ये, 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 ऐसे चलेगा। तो दाईं तरफ बढ़ेंगे तो संख्याओं का मान बढ़ता जाता है और बाईं तरफ चलेंगे तो संख्याओं का मान घटता जाता है। तो आप इस संख्या रेखा के माध्यम से समझ गए होंगे कि पूर्णांकों में कौन छोटी होती हैं और कौन बड़ी होती हैं। अब आप पूर्णांकों को आरोही या अवरोही क्रम में आसानी के साथ लिख सकते हैं। तो संख्या रेखा की सहायता से आप छोटे और बड़े पूर्णांकों की पहचान करना सीख गए होंगे। अब आइए यहाँ पे जो पूर्णांक दिए गए हैं इनको एक बार आरोही क्रम में लिखेंगे और दूसरी बार अवरोही क्रम में लिखेंगे। तो चलिए पहले लिखते हैं आरोही क्रम। आरोही इसका मतलब बढ़ता हुआ क्रम। तो सबसे पहले सबसे छोटी संख्या, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, ऐसे करके लिखेंगे। तो सबसे छोटी कौन है, यहाँ पे टिक लगा देते हैं, माइनस ग्यारह है। अब इससे बड़ी माइनस नौ है, माइनस नौ से बड़ी माइनस आठ है, माइनस आठ से बड़ी माइनस छः है, माइनस छः से बड़ी माइनस पाँच है, माइनस पाँच से बड़ी, अब कोई ऋणात्मक पूर्णांक यहाँ पे है ही नहीं, तो इससे बड़ी जीरो है, जीरो ऋणात्मक पूर्णांक से बड़ी होती है। अब धनात्मक पूर्णांक तो प्लस दो, प्लस दो से बड़ी प्लस चार है, प्लस चार से बड़ी प्लस पाँच है, प्लस पाँच से बड़ी प्लस छः है, प्लस छः से बड़ी प्लस सात है, प्लस सात से बड़ी प्लस दस है। ये सबसे बड़ी है। कोई संख्या छूट तो नहीं रही है, सभी संख्याएं यहाँ पे लिख दी गई हैं। तो यह है आरोही क्रम। अब आइए लिखते हैं अवरोही क्रम। अवरोही क्रम, इसका मतलब घटता हुआ क्रम। पहले बड़ी पूर्णांक, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, ऐसे करके लिखेंगे। तो इसको उल्टा करके लिख दीजिए। इधर से तो ये आरोही है और इधर से देखेंगे तो ये अवरोही है। सबसे बड़ी पूर्णांक कौन है? प्लस दस, उससे छोटी प्लस सात, उससे छोटी प्लस छः, उससे छोटी प्लस पाँच, उससे छोटी प्लस चार, प्लस चार से छोटी प्लस दो है, प्लस दो से छोटी जीरो, उससे छोटी है माइनस पाँच, यहाँ पे देखिए, उससे छोटी है माइनस छः, उससे छोटी माइनस आठ, माइनस आठ से छोटी है माइनस नौ और माइनस नौ से छोटी है माइनस ग्यारह। तो यह है अवरोही क्रम, इसका मतलब घटता हुआ क्रम। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा ये वीडियो समझ में आ गया होगा। आप पूर्णांकों को आरोही और अवरोही क्रम में आसानी के साथ लिख सकते हैं। दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। कहते हैं जय हिंद, जय भारत।